हेलो गाइस, मेरा नाम विभू और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Mahindra XUV300 W4 variant की। ये गाड़ी का बेस वेरिएंट है। तो सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो अगर बात करें इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन की, तो आपको इस गाड़ी में मिल जाता है पंद्रह सीसी का फोर सिलेंडर डीजल इंजन, जो कि टर्बोचार्ज इंजन है। सिक्स स्पीड मैनुअल गियर के साथ ये गाड़ी आती है। अगर बात करें इसकी मैक्सिमम पावर की, तो एक सौ पंद्रह बी एच पी की मैक्सिमम पावर मिल जाती है तीन हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पे, और मैक्सिमम टॉर्क मिल जाती है तीन सौ एन एम की पंद्रह सौ से लेकर ढाई हज़ार आर पी एम पे। तो ये तो इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन, काफ़ी बेहतरीन इंजन आपको इस गाड़ी में मिल जाता है डीजल में। अब बात करते हैं गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल्स की और देखते हैं फ्रंट में आपको इस XUV300 के W4 variant में क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले इस गाड़ी की हेडलाइट की बात करें तो आपको हेलोजन हेडलाइट मिल जाती है। नीचे की तरफ कोई भी फॉग लैंप्स नहीं मिलते इस वेरिएंट में। फ्रंट की ग्रिल पियानो ब्लैक कलर की मिलेगी, इस पर महिंद्रा का लोगो भी मिल जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया आपको फ्रंट प्रोफाइल मिल जाती है गाड़ी की। आप महिंद्रा के शोरूम से एसेसरी भी इस गाड़ी में लगवा सकते हैं। अगर बात करें गाड़ी की साइड प्रोफाइल की, तो कुछ इस तरह की और लुक आती है Mahindra XUV300 W4 variant की। अगर बात करें गाड़ी के सबसे पहले टायर साइज़ की, तो आपको इस गाड़ी में मिल जाता है सिक्सटीन इंच के स्टील व्हील। तो काफ़ी बढ़िया व्हील साइज़ आपको इस गाड़ी में मिल जाता है। बेस वेरिएंट से टायर साइज़ की बात करें तो दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह का इसमें टायर मिल जाता है। तो ये टायर साइज़ भी काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। फेंडर पे ब्लैक कलर की क्लाइडिंग मिल जाएगी। यहाँ पे आपको फेंडर पे ही इंडिकेटर मिल जाता है गाड़ी में। अगर बात करें ओ आर एम की, तो बॉडी कलर ओ आर एम आपको मिल जाते हैं वाइट कलर के। बी पिलर आपको इसका वाइट कलर का ही मिलेगा, ब्लैक टेप में नहीं मिलता है। अगर बात करें डोर हैंडल्स की, तो वो भी आपको बॉडी कलर ही मिलते हैं वाइट कलर के, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो जाता है बेस वेरिएंट से ही। बैक प्रोफाइल में चलने से पहले एक मैं सबसे बेहतरीन फीचर आपको इस गाड़ी का बताता हूँ। आपको इस गाड़ी में चारों टायर्स में डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, तो सेफ्टी के नाम पर भी काफ़ी बढ़िया ब्रेकिंग आपको इस गाड़ी में मिल जाती है A B S, E B D वगैरह के साथ। अगर बात करें बैक प्रोफाइल फीचर्स की, रूफ में आपको कोई भी एंटीना नहीं मिलता है W4 variant में, ना ही कोई स्पॉइलर मिलता है। यहाँ पर हिस्टो माउंट लाइट मिल जाती है। बैक ग्लास में कोई भी डिफोगर वाइपर नहीं मिलता है। यहाँ पे महिंद्रा का लोगो मिल जाएगा। एलईडी टेल लाइट्स इसकी मिलती है, जो कि देखने पर काफ़ी बढ़िया लगती है। उसी के अंदर आपको इंडिकेटर मिल जाता है। पीछे की तरफ बम्पर में आपको रिफ्लेक्टर्स भी मिल जाते हैं। आपको इस गाड़ी में मिल जाता है टोटल चार सेंसर्स, तो ये भी काफ़ी बढ़िया फीचर हो जाता है। यहाँ पे XUV300 का बैजिंग मिल जाती है। तो ये तो इस कार के एक्सटीरियर लुक्स एंड फीचर्स। अब चलते हैं कार के अंदर और देखते हैं इंटीरियर्स में आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, इस गाड़ी में आपको फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। बात करें कार की कीज़ की, तो आपको कुछ इस तरह की गाड़ी में दो कीज़ मिलते हैं। कोई भी रिमोट की आपको नहीं मिलती है, सिंपल की मिलती है, ना ही कोई फ्लिप की वगैरह है। तो अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और देखते हैं इंटीरियर के फीचर्स। सबसे पहले बात करें गाड़ी के फ्रंट डोर की, तो आपको कुछ इस तरह की ओवरऑल लुक मिलती है गाड़ी के फ्रंट डोर की। डुअल टोन में आपको गाड़ी का इंटीरियर मिलता है ब्लैक एंड वाइट कलर का, तो काफ़ी बढ़िया लगता है देखने पर। प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पे आपको बेस वेरिएंट से चारों पावर विंडो मिल जाती है और हमको ऑटो एडजस्ट ऑटो फोल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ट्विटर मिल जाता है कि एक यहाँ पे स्पीकर की स्पेस मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको काफ़ी बड़ा स्पेस मिल जाता है बॉटल होल्डर का। यहाँ पे कोई भी लेदर का यूज़ नहीं करा गया, हार्ड प्लास्टिक का यूज़ करा है। नीचे की तरफ एक रिफ्लेक्टर टाइप मिल जाता है आपको। तो कुछ इस तरह की आपको गाड़ी के इंटीरियर की लुक मिलती है बाहर से देखने पर, काफ़ी बढ़िया और प्रीमियम लगता है गाड़ी का इंटीरियर देखने पर ब्लैक एंड वाइट कलर में।
फ्रंट सीट की बात करें तो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं आपको सीट में, लेदर सीट्स आपको नहीं मिलती है। यहाँ पे नीचे की तरफ कोई भी हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन भी नहीं मिलता है गाड़ी में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का एसी वेंट मिल जाता है। इसके नीचे की तरफ आपको हेडलाइट एडजस्टर मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फीचर मिल जाता है। बैठते हैं कार के अंदर और करते हैं इस गाड़ी के इग्निशन को ऑन। तो कुछ इस तरह के आपको गाड़ी के मीटर की लुक्स मिलती है जो कि देखने पर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। स्टीयरिंग व्हील आपको राउंड ही मिलेगा, इसमें कोई डी कट स्टीयरिंग व्हील नहीं मिलता है। लेदर रैप्ड भी आपको स्टीयरिंग व्हील नहीं मिलता है। यहाँ पे बस महिंद्रा का लोगो, कोई भी कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं left and right steering wheel के अंदर। इस तरह की आपको गाड़ी की एमआईडी मिलती है बेस वेरिएंट से ही, जो कि देखने पर काफ़ी बढ़िया लगती है। टॉप वेरिएंट जैसी एमआईडी आपको मिल जाती है बेस वेरिएंट से ही। कुछ इस तरह की गाड़ी के सेंटर कंसोल की लुक आती है। यहाँ पर कोई भी आपको म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलता इस वेरिएंट में। अगर डैशबोर्ड की क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम डैशबोर्ड दिया गया है गाड़ी का। बेस वेरिएंट से आपको मैनुअल एसी मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं इसका एसी कंट्रोलर मिल जाता है जो भी देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। सिक्स स्पीड मैनुअल गियर के साथ गाड़ी आती है। नीचे की तरफ आपको यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट वगैरह मिल जाते हैं। गियर नोब भी आपको काफ़ी प्रीमियम दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं ग्लोसी फिनिश में दिया गया है, नहीं तो ज़्यादातर कार्स में आपको ब्लैक कलर का मिलता है जो कि काफ़ी ओड लगता है देखने पर। यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है, बीच में कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। बेस वेरिएंट में आप शोरूम से ही लगवा सकते हैं एसेसरी में, इसमें आर्मरेस्ट भी। इस तरह का आपको यहाँ पे डिसेंट साइज का ग्लव बॉक्स मिल जाता है। प्लास्टिक क्वालिटी देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन दी गई है। यहाँ पे भी थोड़ा स्पेस दिया गया है। Day night rear view mirror आपको मिल जाता है बेस वेरिएंट से ही। रूफ में आपको यहाँ पे ड्राइवर साइड पे कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। यहाँ को पैसेंजर साइड पे भी कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं आपको, तो काफ़ी बढ़िया फीचर हो जाता है। तो ये तो हुए इस गाड़ी के फ्रंट इंटीरियर फीचर्स। अब चलते हैं गाड़ी की रियर सीट पे और देखते हैं आपको रियर सीट में कितना स्पेस और क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं इस XUV300 W4 variant में। बात करेंगे सबसे पहले इसके रियर डोर की, तो आपको कुछ इस तरह की लुक मिलती है इस गाड़ी के रियर डोर की। देखने पर काफ़ी बढ़िया लगता है, लगता नहीं है कि गाड़ी बेस वेरिएंट है। यहाँ पे देख सकते हैं एक पावर विंडो का स्विच मिल जाता है, डोर लॉक अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है, बोतल होल्डर मिल जाता है, नीचे की तरफ स्पीकर का स्पेस मिल जाता है। तो कुछ इस तरह की आपको रियर केबिन की लुक मिलती है गाड़ी में। एक जो डिसएडवांटेज है इस गाड़ी का वो है, इस गाड़ी में आपको रियर सीट में कोई भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता है, ना ही कोई फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलता है, तो थोड़ा डिसएडवांटेज हो जाती है इस गाड़ी के लिए। ये रियर से कुछ इस तरह की आपको गाड़ी की इंटीरियर की लुक्स मिलती है, देखने पर काफ़ी बेहतरीन लगती है। अगर आप इसमें टच स्क्रीन लगवा देंगे तो कहीं से नहीं लगेगी ये गाड़ी बेस वेरिएंट। नीचे की तरफ काफ़ी कम बम्प मिलता है, यहाँ पे रियर एसी वेंट्स भी नहीं मिलते हैं आपको डब्ल्यू फोर वेरिएंट में। स्पेस वगैरह आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है गाड़ी में, सीट्स भी काफ़ी बेहतरीन है क्वालिटी वाइज। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं, पीछे की तरफ एक रीडिंग लाइट मिल जाती है येलो कलर की। तो ये हुए इस गाड़ी के इंटीरियर फीचर्स। अब चलते हैं गाड़ी के बाहर और एक बारी देखते हैं गाड़ी के बूट की तरफ चल के कितना बूट स्पेस आपको XUV300 W4 variant में मिल जाता है।
तो डोर भी काफ़ी वाइड ओपन हो जाते हैं, उतरने और बैठने में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको इस गाड़ी में। यहाँ से आप इसका बूट ओपन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह की इसकी और लुक आती है बूट की देखने पर। तो अभी पास चल के देखते हैं गाड़ी में कितना बूट स्पेस आपको मिल जाता है। अगर स्पेस की बात करें तो 257 लीटर का आपको इसमें बूट स्पेस मिल जाता है, जो कि कॉम्पैक्ट एसयूवी के हिसाब से काफ़ी कम है। इतना स्पेस आपको हैचबैक में मिल जाता है। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको स्टपनी टायर मिल जाता है, जो कि सेम टायर का है, 16 इंच। बूट में आपको कोई भी लाइट भी नहीं मिलती है, यहाँ पर कोई भी पार्सल ट्रे भी नहीं मिलती है। w4 variant में आप एसेसरी में लगवा सकते हैं महिंद्रा के शोरूम से। यहाँ से आप इस गाड़ी का बूट बंद कर सकते हैं। तो मैंने आपको इस गाड़ी के एक्सटीरियर से इंटीरियर से सभी फीचर्स दिखा दिए। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं वो। अगर आपको इसके w6 या W8 variant की वीडियो देखनी है तो वो भी चैनल पे कल या परसों में अपलोड होने वाली है। उसके लिए आपको बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा और बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए। और अगर आप लोगों को इसके competitor Tata Nexon base variant की वीडियो देखनी है तो वो भी चैनल पर अपलोड है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। और अगर आपको फोर्ड इकोस्पोर्ट के बेस वेरिएंट की वीडियो देखनी तो वो भी चैनल पर अपलोड है, उसका भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे।